Hello Everybody, सारदा क्लासेस में आप सभी का स्वागत है आप तक सारदा क्लासेस, आफ्लाइन क्लास ले रही थी आप से सारदा क्लास आपके बीच ओनलाइन क्लासेस लेकर भी मौझूद रहेगी तो हमारा आपके समक्ष आना ये मेन मोटो था आपको ये बता देना कि सादा क्लासेस, ओलाइन क्लासेस लेगी, किस तरह लेगी और क्यों आपको सादा क्लासेस में होना चाहिए या इन से जुरा हुआ क्यों होना चाहिए तो थोड़ा सा हम इस पर बात करेंगे अगले कुछ मिन्टों के लिए, जैसा कि मैं देखा हूँ और बहुत जगह मैंने अपना काम किया है और एक्सपिरियेंस से मैं बिल्कुल कह सकता हूँ यह अधर एस्टेट में जैसे कि राजस्थान हो, दिल्ली हो, या फिर पंजाब हो, कुछ जगहों पे मैंने क्लासेस किया है और हमारा एक्सपिरियेंस भी है लेकिन जैसा कि मैं बिहार से जुरा हूँ और एट लास मुझे यहां आना ही था तो मैंने पाया कि सभी जगह से हटके जो भी तरीका हो, जो भी मैटर बच्चे को देना हो प्राने का तरीका जो ओवर ओल एक हम समझ सकते हैं, सबजने की जो भी तमझाने की जो भी एक कला हो या जो भी टीचर, मेंबर्स, जो ओनेस्टली डिवोटी होते हैं, वो चीज मैंने देखा है यहां पे और मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसलिए मैं चाहा आपके बीच, क्योंकि यह अभी कलासेस स्टार्ट ही हुई है, तो मैं तरदा कलासेस के बारे में बता दूँ आगे हमारे जो सिनियर है, मेंबर सिनियर वो तो आपसे बताएंगे ही, मैं अपने बारे में बताऊं, तो मैं स्टार्दा कलासेस में, मैं चंदन कुमार, आपका बाइलोजी फैकल्टी, 11-12 कलास लोंगा, हमारी ये कोशिश होगी, आपको जो भी subject as a subject expert, जो भी दूँ, उसका जो memorization हो, वो सारी चीज़े आसानी से हो जाए, ज़्यादा बात न बढ़ाते हुए, अपने बारे में तो और भी बात आगे होगी, क्योंकि आप तो मौजूद होंगे ही, और अपने बारे में, अपने इंसिचूट के बारे में बोलने मैं आपके समक्ष आया, इसलिए मुझे बहुत खुशी हुई, आसा करता हूँ, जो भी आगे subscribe करके, हमारे इस channel से, हमारे इस member से जुड़ेंगे, और अपना feedback देंगे, वो हमारा सबसे अच्छा गेन होगा, इसी के साथ ही, धन्यवाद, और जाने से पहले मैं बता दूँ, कि अब हमारे समक्ष, हमारे जो head of management सादर क्लासेस हैं, वो दो सब्द आपसे कहना चाहेंगे, धन्यवाद, आईए सर, हलो बच्चो, very very good morning to all of you, आज बहुत लंबे अर्से के बाद, बहुत कुछ देखने को मिला है, इतने लंबे समय से, लगातार आप लोगों के बीच, पढ़ाते आ रहे थे, ठीक है, एक नया चीज देखने को मिला है, आप देख रहे होंगे, कि इतने अर्से के बाद भी आ आपके सामने कुछ लिखा गया है, वेलकम टू सार्दा क्लासे, जैसा कि अभी आप लोग के बीच, हमारे एक बहुत ही करीबी और मित्र और हमारे टीम मेंबर्स, मिश्टर चंदनकुमार बहुत कुछ आप लोगों के बीच में बताये और ये सब चीज बताया गया, कि क्य आगे करने का इरादा है, और किस उद्देश से हम लोग यहां पढ़ाए है, तो एक नया चीज हाला कि सार्दा क्लासेज आप लोग जानते ही होंगे, कि सार्दा क्लासेज का नाम सुने होंगे, लेकिन उसके बाद भी आज एक ग्रेंड ओपनिंग का अफसर था, तो बार- और मजूदा हालात को देखते हुए आप लोग के बीच, मैं आप लोग को यह इंट्रोडूस करवाने के लिए आया हूँ, कि अब सार्दा क्लासेज, ओनलाइन फैसलिटी, सभी एंगल से प्रोवाइड करने में सक्षम है और देना शुरू कर दिया है, नए कुछ और भी एडिशनल चीज है जो आपको सार्दा क्लासेज में अबलेबल होगा, ओनलाइन और आफलाइन सारे फैकल्टी रहेंगे, कहीं से कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, और आपको नई जानकारी मैं कुछ दे दो, कि आप तो देखी रहे हैं, कि आप सार्दा क्लासेज आपके बीच, अब सार्दा क्लासेज आपके बीच, अब सार्दा क्लासेज आपके बीच, नए कुछ एडिशनल चीज भी लाए है, जैसे आपको प्री फाउंडेशन का जितने भी बच्चे हैं, इससे पहले जो भी पढ़ाया जाता था, ओनलाइन और आफलाइन जहां तक ओनलाइन तो सुब्दाम देते नहीं थे, कुछ बी लेकिन आप एक प्रोपर वे से, ओनलाइन फैसलिटी सार्दा क्लासेज दे रही है, एडिशनल में आपका एक प्री फाउंडेशन का कोर्स भी सार्दा क्लासेज दे रहा है, ओनलाइन और आफलाइन भी, प्री फाउंडेशन में आपका 7th to 10th, 7th to 10th का सभी बोर्ड के सेट अप है, 11-12 का अल्रेडी सेट अप है, और इसका कलास चली रहा है, कहीं कोई दिकत नहीं है, एक नया चीज आपको जानकारी दे दे, अभी जो बच्चे 10th पास आउट हो गया है, जैसे बिहार बोर्ड का रिजल्ट आ गया है, 11-12 का रिजल्ट नहीं आया है, तो बेस सारा ट्रबूल और बहुत सारा परसानी हमेशा देखने को रहा है, और अभी भी देखने को मिल रहा है, तो वैसा ओनलाइन फैसलीटी में आप देखे होंगे कि पोल्टेक्निक का क्लास प्रिपरेशन के लिए बहुत कम ही चलता है, और जहां कहीं भी चल रहा है, तो आप से भी कलास चलता था, बहुत अच्छे रिजल्ट है यहां के कहीं कोई दिकत नहीं है, बेसिक से लेके हाईयर लेबल तक कहीं से कोई प्रॉबलम आपको होने वाला नहीं है, हमारे पास जितने भी टॉपिक और जितने भी फैकल्टी आपको मिलेंगे, ओफलाइन के अलग म मिलेंगे, लेंग्वेज का कोई समस्या होना नहीं है, लेंग्वेज का बिलकुल आप लोग को समस्या नहीं होना है, जो भी लेंग्वेज आपको प्रोपर हिंदी और इंग्लिस या मल्टी परपस कमबाइन करके पढ़ना चाहते है, मेटेरियल आपको दोनों भासा में मि लेगा हैंड रिटेन जो भी हो आपको सेट प्रैक्टिस के लिए कोस्टन का कमी नहीं होगा हमारे हाँ कुछ और भी फैसलिटी है जो हमारे आफ लाइन के बच्चे होते हैं बेस पेसलिकरी जो हाँ पर अपना अपना इस्टिचूट है वहाँ पर जो आफ लाइन के बच्च कि लोग कर नहीं पाते हैं तो उस अबस्था में आपको सारदा कलासेश ओनलाइन का सुब्दा ऐसा दिया है कि आपके बच्चे अगर घर पर नहीं वर्क करते हैं नहीं कुछ कर पाते हैं तो जो वर्क आपको दिया जाता है प्रोपर बे और सेलेबस बुक का एक प्रोपर गाइडलाइन सबसे इंपोर्टेंट चीज मैं आपको बता दू कि अभी के दोर में या सिक्षा बिदाउट डिसिप्लीन एडुकेशन गया पॉसेबल या एडुकेशन गया जैसे हम आपको समझा दे कि बिना डिसिप्लीन का आप चाहकर भी पढ़ली के भी विद्वान हो गया लेकिन उसका कोई महत्व नहीं होता है तो बहुत सारे बेसिकली ऐसे ऐसे चीज है जिसको प्रोपर गाइडलाइन आप कहीं भी पढ़ने जाते हैं तो प्रोपर गाइडलाइन तो दिया ही जाता है ऐसा हम नहीं कर रहा ह सब लोग करते हैं लेकिन आप अगर यहां से जूरेंगे तो आपको निश्चित रूप से बहुत सारे चीज देखने को मिलेगा ठीक है तो आज के लिए इतना ही यह आपका इंट्रोडक्शन सारदा क्लासिज के विशे में हमारे द्वारा आपको रिपरजेंट किया गया था सारे टीम मेंबर हमारे जितने भी है सब डेडी है कहीं से कोई दिक्कत होने वाला नहीं है तेक है आगे के लिए बेस्ट आफ लक थैंक्यू